दोस्तों, मैं हर्षिता और आप देख रहे हैं twins my world. मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसका टॉपिक था कि पीरियड के बाद ऐसे कौन से दिन हैं जिस समय आप अगर relation plan करते हैं उससे baby boy conceive होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। इनफैक्ट 99% चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। और उस वीडियो पे आप लोगों ने भर भर के बहुत ज़्यादा प्यार दिया। लेकिन आज की जो स्पेसिफिक वीडियो है इसको बना के मैं अंदर से बहुत अच्छा फील कर रही हूँ, बहुत खुशी महसूस हो रही है कि मेरे जो सब्सक्राइबर हैं, मेरे जो व्यूअर्स हैं, वो इतने ज़्यादा सेंसिबल हैं, आप लोग इतने ज़्यादा समझदार हैं कि आप लोगों के मन में किसी तरह का जेंडर का भेदभाव है ही नहीं। तभी तो आपकी तरफ से इतने क्वेश्चंस आ रहे हैं कि मैम मुझे baby girl conceive करनी है, उसके लिए भी कुछ ऐसे दिन बता दीजिए जिस समय baby girl conceive होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो ये वीडियो बना रही हूँ, बहुत ही खुशी की बात है और मैं आपको पूरी प्रोसेस बताऊंगी कि baby girl conceive करने के लिए आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है और डेफिनेटली अगर भगवान ने चाहा तो आपके घर में भी लड़की ज़रूर पैदा होगी। उसके पहले अगर आपको कॉन्सेप्ट थोड़ा सा क्लियर करना है तो मेरी पहली वाली वीडियो जो कि ज़्यादा आप लोग पसंद कर रहे हैं उसको आप लोग ज़रूर देख लीजिएगा। साथ ही साथ जितने भी ओव्यूलेशन के सिम्टम्स हैं, ओव्यूलेशन क्या होता है, ओव्यूलेशन के क्या-क्या संकेत होते हैं, आपका शरीर ऐसे कौन-कौन से संकेत देता है जिस समय आपको पता चल जाए कि आपके शरीर से एक एग रिलीज हो रहा है, क्योंकि सारी कहानी एग पे ही आके रुक जाती है। क्योंकि जिस दिन अगर आपको ओव्यूलेशन डे का पता रहेगा आप अपनी pregnancy को प्लान कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको पहली वाली वीडियो में बताया था कि जो फीमेल होती हैं, और जनरली हर वीडियो में यही बातें बताती हूँ क्योंकि जो साइंस है वो तो फैक्ट है, वो रिमेन सेम। तो वो जो फीमेल होती हैं उनकी एक मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है, चाहे वो 28 दिन से 30 दिन तक या 35 दिन तक वेरी करती रहती है, डिपेंड करता है कि महिलाएं अलग-अलग होती हैं, सबकी बॉडी अलग-अलग है तो साइकिल भी अलग होती है। लेकिन मिड ऑफ द साइकिल मैं बात करूं कि उस समय आपके शरीर से एक मैच्योर एग जो कि परफेक्ट अपने साइज पे आ जाता है वो रिलीज होता है, और रिलीज होने के बाद ही अगर उसका हेल्दी स्पर्म के साथ फर्टिलाइजेशन हो जाता है, सही जगह पे इम्प्लांटेशन हो जाता है, तो ही आपकी pregnancy ठहरने के बहुत ज़्यादा चांसेस बनते हैं। तो आप मेरे पहले सारे वीडियोस देखिए, तभी आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे, तो जो मैं बताऊंगी वो आपको समझ में आ जाएंगे। तो सारे वीडियोस के लिंक्स मैं आई बटन पे दे दूंगी, तो आप लोग पहले सारी वीडियोस देख लीजिए, उसके बाद रिटर्न आप इस वीडियो पे आइएगा तो आपको ये सारी बातें समझ में आ जाएंगी। जब आपको पता चल जाएगा कि किस दिन आपका ओव्यूलेशन हुआ है, तो मेन फंडा इसके पीछे ये है कि जो फीमेल एग होती है वो एक दिन तक सरवाइव करती है, लेकिन जो पुरुषों के जो सेल्स होते हैं, चाहे वो एक्स हो चाहे वाई हो, वो 2-3 दिन तक सरवाइव करते हैं। लेकिन उनमें भी एक डिफ्रेंसिएशन ये है कि जो वाई क्रोमोसोम होती है, जो इससे कि baby boy conceive होता है, वो उसकी मोर्टेलिटी वो फास्टर होता है, लेकिन वो कम दिन तक जिंदा रहता है, यानी एक दिन तक जिंदा रहता है।
लेकिन जो एक्स क्रोमोसोम होती हैं वो दो दिन तक जिंदा रहती हैं। तो जिस दिन आपका ओव्यूलेशन होता है, एक नट सेल में आपको आइडिया मिल जाएगा। तो जब भी अगर आपको बेबी बॉय कंसीव करना है तो आपको नियर टू ओव्यूलेशन आपको relation plan करना है, जिससे कि वाई क्रोमोसोम की मोर्टेलिटी बहुत ज़्यादा होती है, बहुत ज़्यादा फास्टर मूव करते हैं, तो ये चांसेस होते हैं कि वाई क्रोमोसोम के साथ फर्टिलाइजेशन हो जाए और बेबी बॉय कंसीव हो जाए। लेकिन बहुत सारे लोगों का ये भी क्वेश्चन है कि एक्स क्रोमोसोम को कैसे हम लोग फर्टिलाइज कर सकते हैं, तो उसके लिए सिंपल सी ट्रिक ये है कि जिस दिन आपका ओव्यूलेशन होता है, एक नटसेल में आइडिया मिल जाएगा। सपोज that thirteen जो डेट है थर्टीन को है, तो उसके दो दिन पहले आपको relation plan करना है। इसके पीछे की साइंस ये है कि अगर दो दिन पहले relation plan करते हैं तो वाई क्रोमोसोम है वो एक दिन तक जीवित रहेगा, वो उसके बाद वो डेड हो जाएगा। बाकी बची जो एक्स क्रोमोसोम्स हैं जिनकी संख्या बहुत ज़्यादा है, जैसे ही आपका एग आता है उसके फर्टिलाइज होने का चांसेस ज़्यादा होता है। तो एक्स बची रहेंगी तो ऑब्वियस सी बात है कि baby girl कंसीव होने के चांसेस बनेंगे। तो ये है कंप्लीट इस बात की साइंस। आपको समझ में आ रही है तो बहुत अच्छी बात है। कुछ भी मन में कंफ्यूजन रहता है तो मुझे कमेंट ज़रूर करें, मैं आपको बहुत ही आसान लैंग्वेज में और भी अच्छे से समझाने की कोशिश करूंगी। लेकिन नट सेल में आप बस ये समझ जाइए कि अगर आपको baby girl कंसीव करनी है तो आपके ओव्यूलेशन डे के दो दिन पहले आपको relation plan करना है, और अगर बेबी बॉय कंसीव करना चाहते हैं तो ओव्यूलेशन के जितना नज़दीक हो सके, बारह घंटे पहले, तेरह घंटे पहले, चौबीस घंटे पहले, एक दिन पहले या उसी दिन आपको वाई क्रोमोसोम के साथ कंसीव होने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा होते हैं। तो ये है कंप्लीट जानकारी। अगर आपको अच्छी लगी तो बहुत अच्छी बात है, लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिएगा जो कि चाहते हैं मनचाही संतान प्राप्त करना, तो उनके साथ ज़रूर शेयर करिए। और साथ ही साथ मेरे अदर चैनल आप लोग ज़रूर देखिए जिसका नाम है twins my world care. वहाँ पर मैं बेबी care की बातें करती हूँ, साथ ही साथ आपके personal care की भी बातें करती हूँ। वीडियोस देखिए, वीडियोस अच्छा लगेगा, वहाँ पर भी सब्सक्राइब करिए और इस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करिए और साथ ही साथ मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना मत भूलिए। Thanks for watching twins my world.